तो हेलो, नमस्कार और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी बच्चों का Shaurya Bharat Defence Yodha YouTube channel पर। और जैसा कि मैंने आपको कुछ टाइम्स पहले बताया था कि हमारे जो agniveer vayu है उसके नोटिफिकेशंस जो है नवंबर फर्स्ट वीक तक आ जाएंगे, तो खुशखबरी ये है कि आपका वो नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो चुका है, यानी कि भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से ये नोटिफिकेशन आ चुका है और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं सात नवंबर से लेकर तेईस नवंबर तक, यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशंस जो है वो आप सात नवंबर से लेकर तेईस नवंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। और जो एग्ज़ाम डेट्स हैं वो है हमारी 18 जनवरी से लेकर 24 जनवरी तक। 18 जनवरी दो हज़ार तेईस से लेकर 24 जनवरी 2023 के बीच में जो है आपका जो एग्ज़ाम है वो हो जाएगा। और एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन होगा, ये भी ध्यान रखना है। कैसा होना है? ऑनलाइन होना है, ठीक है। मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स जो हैं इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही जो भी आपको जानकारी चाहिए ज़्यादा डिटेल्स के लिए, हालांकि मैं आपको बताने वाली हूँ जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन और डिटेल्स जानकारी के लिए आप इनकी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं agnipathvayu dot C D A C dot in slash A V slash पर, ठीक है। चलो अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। एलिजिबिलिटी की बात करें तो agniveer vayu साइंस सब्जेक्ट जो टेक्निकल ट्रेड वाले हैं, जो टेक्निकल ट्रेड वाले बच्चे हैं आ, उनके लिए साइंस सब्जेक्ट का होना कंपलसरी है, ठीक है। साथ ही जो आ, बच्चे ten plus two maths, physics और इंग्लिश वाले हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फिफ्टी परसेंट जो है इंग्लिश में होना भी कंपलसरी है, यानी कि इंग्लिश आपके पास होनी ही चाहिए और उसमें फिफ्टी परसेंट आपके मार्क्स होना ज़रूरी है। इसके अलावा जिन बच्चों ने थ्री ईयर का डिप्लोमा कोर्स किया है इंजीनियरिंग का, वो भी इसके लिए एप्लीकेबल हैं, ठीक है। बॉन्ड डेट की बात करें तो 27 जून 2002 और 27 दिसंबर 2005 तक के जो लोग हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। Next is date of online registration, मैं आपको बता ही चुकी हूँ सात नवंबर से स्टार्ट हो चुके हैं और तेईस नवंबर को ये खत्म हो जाएंगे, ठीक है। चलिए एग्जाम डेट जो है इसकी वो है आपकी 18 जनवरी आ, से लेकर 24 जनवरी तक के बीच में। देन फिजिकल अगर देखें तो आपका हाइट होनी चाहिए, अगर मेल है तो आप 152.5 सेंटीमीटर्स और फीमेल है तो 152 सेंटीमीटर्स। चेस्ट मेल के लिए 77 सेंटीमीटर्स और 5 सेंटीमीटर तक जो है एक्सपेंशन हो सकता है। वेट जो होगा वो हाइट और एज के अकॉर्डिंग मेजर किया जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट है agniveer vayu अदर देन साइंस, जो साइंस के अलावा है या जो नॉन टेक्निकल ट्रेड वाले हैं, ठीक है, नॉन टेक्निकल ट्रेड वाले जो बच्चे हैं, तो सेम चीज़ उनके लिए भी एप्लीकेबल है एज को लेकर। और एलिजिबिलिटी की बात करें तो ten plus two any stream, आप कॉमर्स, साइंस या आर्ट्स के हो सकते हैं, लेकिन इंग्लिश होना ज़रूरी है, वो भी 50% मार्क्स के साथ, ठीक है। Date of online examination same है, डेट ऑफ एप्लीकेशन वो भी सेम है। देन फिजिकल स्टैंडर्ड्स की अगर बात करते हैं तो अगेन मेल्स के लिए 152.5 centimetres height and for females 152 centimetre height हो सकती है। एंड देन वेट की अगर बात करें तो वो एज और आपकी हाइट के अकॉर्डिंग होगा, राइट। चलो next is sequence of examination. जो आपका एग्जामिनेशन होगा उसका सीक्वेंस क्या रहेगा, तो सबसे पहले ऑनलाइन टेस्ट होगा आपका, उसके बाद आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, एंड देन एडेप्टेबिलिटी टेस्ट, ये दो दो बार होगा, adaptability test first and then adaptability test second, then medical examination. तो ये कुछ प्रोसेस रहेगा आपके एग्जामिनेशन का। उसके बाद जो है मेरिट लिस्ट बनेगी। And then physical fitness test के लिए अगर हम बात करते हैं तो इसमें क्या क्या रहेगा, तो वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर रनिंग है जो कि सात मिनट के लिए रहेगी, और मेल्स के लिए और फीमेल्स के लिए रहेगी आठ मिनट के लिए। तो यहाँ पर फीमेल्स को थोड़ा सा यहाँ पे छूट मिल गई है एक मिनट की। पुशअप्स होंगे मेल्स के लिए दस और फीमेल्स के लिए पुशअप्स नहीं है। एंड सिटअप्स होंगे मेल्स के लिए दस और फीमेल्स के लिए भी दस, ठीक है। एंड देन स्क्वाट्स होंगे मेल्स के लिए twenty and for females again यहाँ पे इनको छूट मिल जाती है फिफ्टीन, ठीक है। तो ये कुछ फिजिकल फिटनेस टेस्ट रहेगा। तो देर ना करें और जल्दी से जल्दी अपने ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए जो है अप्लाई करें, जिससे कि आप इससे वंचित ना रह जाएं। और ऐसे ही अपडेट्स जानने के लिए और अच्छी खबरें जानने के लिए हमसे जुड़े रहें Shaurya Bharat defence Yodha YouTube channel के साथ। जय हिंद, जय भारत।